हेलो एवरीवन, नमस्ते and I welcome you all to Honest Talks UPSC। दोस्तों, आज से कुछ दिन पहले ना मैंने एक वीडियो अपलोड करी थी और उस वीडियो में मैंने दो Elimination Tricks के बारे में आपको बताया था। एक ट्रिक थी एक्सट्रीम स्टेटमेंट वाली और एक ट्रिक थी जनरल स्टेटमेंट वाली, राइट। तो ये वीडियो जब मैंने बनाया था तो इसके दो कंक्लूजन्स आपको मैंने बताए थे। पहला कंक्लूजन्स कि आपको blindly ट्रस्ट नहीं करना इन ट्रिक्स में, पर हाँ ये ट्रिक्स बहुत बार काम आती है in your exam. Second conclusion जो निकला था इस वीडियो का और जो आज की वीडियो का डिस्क्लेमर भी होने वाला है कि आपकी knowledge, आपकी knowledge सुपीरियर है इन योर एग्जाम, उसके बाद आता है आपका logic काम और उसके बाद आती हैं ये Elimination Tricks। क्योंकि देखिए, सिर्फ इन Elimination Tricks से आपका prelims पास नहीं होगा, पर इनके बिना भी नहीं होगा। कहीं ना कहीं आपको इन ट्रिक्स को देखिए, आपको ये ट्रिक्स पता हो या ना पता हो, कॉन्शियसली और अनकॉन्शियसली आप इसको यूज़ करेंगे, ठीक है ना। लॉजिकली करेंगे या जिनको पता है वो वैसे करेंगे, पर आपके ये एग्जाम में काम ज़रूर आएगी। तो मैंने सोचा आज के वीडियो बनाने का पर्पस ही ये है कि टोटल 14 ट्रिक्स मैं आपके सामने लेके आया हूँ और इन 14 ट्रिक्स को एक ही वीडियो में कंबाइन करके हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम लाइव डेमोन्स्ट्रेशन करेंगे। लाइव डेमोन्स्ट्रेशन हम कैसे करेंगे, हम 2021 का पूरा पेपर सॉल्व करेंगे। आपको लगेगा बहुत टाइम लगेगा ये पेपर सॉल्व करने में, पर नहीं, बहुत जल्दी इसको हम सॉल्व करेंगे। I have everything ready with me, पूरी चीज़ें मैंने लिख के रखी है। और देखिए, पूरा पेपर डिस्कस करने से फ़ायदा क्या होगा कि आपको ना समझ आएगा कि पेपर अटेम्प्ट कैसे करते हैं। बहुत सारी चीज़ें उसमें मैंने ये भी लिखी हुई हैं, जैसे अराउंड 35 क्वेश्चन के अराउंड अराउंड अप्रॉक्स ऐसे हैं जो सिर्फ बेसिक knowledge से सॉल्व हो रहे थे, इसमें कोई Elimination Tricks नहीं लगेगी। बाकी क्वेश्चन में थोड़ा बहुत हम देख सकते हैं, पर इनमें नहीं लगेगी। तो आप देख लेंगे एक बार पूरा पेपर तो आपको समझ में आएगा कि हाँ कैसे ये ट्रिक्स काम करती है। दूसरा, मैंने 2022 का पेपर क्यों नहीं लिया, क्योंकि इस वाली वीडियो में मैंने बहुत से क्वेश्चंस 2022 के ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, राइट। तो जिसको 2022 के क्वेश्चंस देखने हैं, ये वीडियो देखना, इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस मैं आई बटन पे लगा दूंगा, यू कैन वॉच दैट, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं और चलिए एक एक करके मैं आपको ट्रिक्स बताता हूँ पहले, पर डिस्क्लेमर याद रखिएगा, knowledge सुपीरियर है, उसके बाद logic और उसके बाद Elimination Tricks, राइट। पहली ट्रिक है logic is the king. देखिए, जो भी statement, you are going to be a future bureaucrat, तो जो भी स्टेटमेंट आपको लॉजिकल लगे वो सही होगा, जो इलॉजिकल लगे वो गलत होगा, सिंपल। एक्सट्रीम स्टेटमेंट जो भी हों वो गलत होते हैं यूजुअली। आपको मैं पिछली वीडियो में बहुत डिटेल में इसको समझा चुका हूँ, मैं वापस रिपीट नहीं करूँगा। जनरल स्टेटमेंट्स जो होते हैं जैसे कैन, वो यूजुअली आपको सही मिलेंगे। चौथा जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि you should wear the shoe of an examiner. मतलब यार इतना सुपीरियर एग्जाम, सिर्फ 100 क्वेश्चंस हैं इसके, तो एग्जामिनर ने एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट कुछ फालतू नहीं दिया होगा। आपको लगता होगा कि यार ये फालतू स्टेटमेंट था, पर नहीं, कोई रीज़न था। या तो वो आपके पेस स्लो करने के लिए था, या तो वो आपको एक हिंट देने के लिए था। कुछ ना कुछ रीज़न होता है वो स्टेटमेंट का उस एग्जाम में आने का, राइट। तो you should wear the shoe of an examiner कि या तो ये मुझे फंसाने के लिए स्टेटमेंट दिया या तो इसका कुछ और रीज़न है, राइट।
नेक्स्ट आता है एग्जैक्ट डेटा। जहां भी बिल्कुल एग्जैक्ट डेटा दिया हो वो स्टेटमेंट्स यूजुअली गलत होते हैं। अगर एक रेंज दी हो जैसे 100 टू 200, ये यूजुअली फिर भी माइट भी सही हो जाए, पर एक स्पेसिफिक दी हो जैसे 100 ही होगा, ऐसे स्पेसिफिक दी हो, ये यूजुअली गलत होते हैं। उसके बाद सिक्स्थ वाला यूजुअली काम आता है इकोनॉमिक्स में कि कहीं दिया हो steadily increasing, current account deficit has been steadily increasing, तो यूजुअली ये गलत होते हैं। अपोजिट और सिमिलर स्टेटमेंट्स, जैसे दो ऑप्शन हमें या तो बहुत सिमिलर दिख रहे हैं या बिल्कुल अपोजिट हैं, तो इनमें से एक के चांसेस सही होने के बहुत ज़्यादा रहते हैं। उसके बाद इधर मैंने लिखा है बी केयरफुल, ये मैं आपको बताऊंगा कहीं कहीं स्टेटमेंट में दिया रहता है कि दिस बट नॉट दिस या वेयर एस, जहां भी ऐसे आए वहां पे आपको केयरफुल रहना है। ये ना आप होल्ड पे रखिए, ये बहुत डिटेल में 2021 के पेपर में हमें मिलेगा। नाइन्थ, जहां भी बोला हो मिनिस्ट्री कि it is regulated by this ministry या कोई international organisation by UN this by United Nations फलाना ढिकाना, या कोई पेरेंट बॉडी का नाम हो, ये यूजुअली गलत होते हैं, राइट। उसके बाद डेफिनेशन, देखिए डेफिनेशन फ्लिप कर देते हैं कभी कभी, जैसे दो स्टेटमेंट दिए हैं उनकी डेफिनेशन फ्लिप कर दी यहाँ पे, तो यूजुअली हमें यहाँ पे गलत तो नहीं बोलूँगा पर केयरफुल रहने की ज़रूरत है। अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन या this is defined in constitution usually गलत होता है अनटिल एंड अनलेस आपको वो चीज़ पता है। उसके बाद कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स आएंगे खासकर साइंस एंड टेक्नोलॉजी में और आपके हिस्ट्री में जो कि हार्ड टू प्रूफ होंगे। अब देखो यार, साइंस एंड टेक में बहुत से लोग क्या कहते हैं कि हमेशा डी लगा के आ जाओ, ऑल ऑफ द अबव, ऐसा नहीं होता है। देखिए जो स्टेटमेंट हार्ड टू प्रूफ है कि ये तो गलत हम इसको बता ही नहीं सकते, वो सही होंगे, पर बाकी हमें लॉजिकल भी देखना होता है, राइट। तो इसको हम देखेंगे। उसके बाद कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट, अगर जो क्वेश्चन में पूछा है उससे वो स्टेटमेंट बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है तो वो यूजुअली गलत होगा। स्पेसिफिक इन्फो, देखिए इसको मैं आपको यूज़ करना सिखाऊंगा, इसको भी आप होल्ड पे रख सकते हैं कि कहीं पे बहुत स्पेसिफिकली किसी चीज़ पे जोर दिया जा रहा है तो उधर हमें केयरफुल रहने की ज़रूरत होती है। तो देखिए ये मैंने आपको सारी ट्रिक्स एक बार समअप कर दी। अब ये ट्रिक्स हमें समझ जब आएंगी जब हम अच्छे से पेपर देखेंगे। तो चलिए 2021 के पेपर के और चलते हैं। अब देखिए बहुत से लोग ये भी कहेंगे कि यार ये ट्रिक्स तो अब सबको ही पता है ना, तो ऐसे तो सभी पास हो जाएंगे इस एग्जाम में। ऐसा नहीं होता, लोगों को पता ज़रूर होती है पर लोग अप्लाई नहीं कर पाते इस ट्रिक को। और ये ट्रिक आएंगी कब? By practice and solving PYQs। ये मत सोचना कि किसी कोचिंग के मॉक सॉल्व करने से आपको ये आ जाएंगे, क्योंकि मॉक्स में यूजुअली काम नहीं आएंगे, पहले ही बता दूं डिस्क्लेमर, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक करके इन ट्रिक्स को हम देखने की एक बार कोशिश करेंगे, राइट। तो चलिए देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 यहाँ पे बता रहा है, मैंने आपको बताया था कहीं भी अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन लिखा हो तो वो गलत होगा। लॉजिकल भी ये गलत होता क्योंकि यहाँ पे लिखा है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ये पावर देता है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि वो आरबीआई को कुछ डायरेक्शंस दे। भैया आरबीआई जो है वो गवर्न ही होता है आरबीआई एक्ट से, तो कॉन्स्टिट्यूशन में क्यों लिखा होगा? तो इसका आंसर था 1 3, राइट। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे अब देखिए यहाँ पे पहले थर्ड स्टेटमेंट देखिए, यहाँ पे कैन लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट कैन। अब देखिए यूजुअली ना गवर्नमेंट सब चीज़ कर सकती है कुछ चीज़ों को छोड़ के, राइट। तो ये स्टेटमेंट तो हमारा सही था, तो थर्ड तो हमें पता चल गया कि सही है। अब देखो यहाँ पे आप देखोगे ना ये दोनों स्टेटमेंट एक्सट्रीम है, यहाँ पे भी ऑल की बात करी गई है, यहाँ पे भी ऑल की बात करी गई है। अब देखो यहाँ पे कहीं थ्री ओनली तो है नहीं, अब या तो ये दोनों ही सही होंगे या तो इनमें से कोई एक गलत होगा। अब एक चीज़ देखो कि यहाँ पे थोड़ा लॉजिक भी लगा सकते थे आप कि यहाँ पे वर्किंग आवर्स और ओवर टाइम पेमेंट के बारे में तो हम सुनते हैं, पर हमें ये नहीं पता कि ऑल कैजुअल वर्कर्स को एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड की कवरेज मिलती है कि नहीं। तो ठीक है, थोड़ा डिफिकल्ट था, पर टू थ्री इसका आंसर हो सकता था। अब देखो बहुत सारे यहाँ पे इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन आएंगे और आप देखेंगे कि हर जगह आपके Elimination Tricks काम नहीं आती, पर लेटर इन द पेपर आप देखेंगे कि काम भी बहुत जगह आई है, राइट। जैसे थर्ड स्टेटमेंट में इसमें कुछ भी एलिमिनेशन ट्रिक यूज़ करने का नहीं था, सीधा सीधा आंसर आपके बेसिक नॉलेज से था मॉनेटरी पॉलिसी का, तो ये चीज़ छोड़ दो, है ना। फोर्थ क्वेश्चन भी जो था ये आपकी बेसिक नॉलेज से ही सॉल्व हो रहा था, इसका आंसर वन फोर था। ये कुछ समझाने लायक नहीं है, इसमें कोई एलिमिनेशन ट्रिक यूज नहीं होगी, ये सीधा आपके लॉजिक से ही सॉल्व होगा, मतलब सॉरी बेसिक नॉलेज से ही आपके सॉल्व होगा, ठीक है। नेक्स्ट उसमें चलते हैं। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक चीज़ देखो, पहली बात तो यहाँ पे पेरेंट बॉडी दी गई है। पेरेंट बॉडी का दी गई है कि it is regulated by the state government. तो चलो पेरेंट बॉडी हमने देखा था कि यूजुअली गलत होती है, ठीक है। उसके बाद they can issue equity share general statement है, तो ये सही होगा। अच्छा वन एंड थ्री कॉन्ट्रडिक्टरी भी हैं, क्योंकि एक तरफ ये कह रहा है कि it is supervise and regulated by state government, और एक तरफ कह रहा है कि कोऑपरेटिव बैंक्स को बैंकिंग रेगुलेशन के अंदर लाया गया है। अब या तो यार ये सही होगा या तो ये सही होगा, और हमने देखा है पेरेंट बॉडी यूजुअली गलत होती है, तो यहाँ पे टू एंड थ्री सही था, राइट। उसके बाद सिक्स क्वेश्चन में चलिए जल्दी से आते हैं। तो यहाँ पे बेसिक नॉलेज भी काम होगी और आपका लॉजिक भी काम होगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे इसका था बेसिक नॉलेज का क्वेश्चन, तो इसमें कुछ समझाने लायक इसमें था नहीं, राइट। मैं, मैंने बोला ना इकोनॉमिक्स के बहुत सारे क्वेश्चन आपके बेसिक नॉलेज से ही सॉल्व होंगे, तो क्वेश्चन नंबर सेवन भी बेसिक नॉलेज का था, यहाँ पे कुछ एलिमिनेशन ट्रिक नहीं। क्वेश्चन नंबर एट में भी कोई ट्रिक नहीं। तो चलिए हम नेक्स्ट पेज पे यहाँ पे चलते हैं। अब यहाँ पे देखो यार, यहाँ पे ना, यहाँ पे कुछ चीज़ें दी गई हैं, ये भी ना मैं कहूँगा लॉजिकल ही था, जिससे बना होगा बना होगा, जिससे नहीं बना होगा नहीं बना होगा, इसका आंसर डी था। यहाँ पे अगेन टेंथ क्वेश्चन देखो, कितने सारे, कितने सारे अभी हमने कम से कम दस क्वेश्चन में आ गए हैं और मुश्किल से चार में ही हमारी Elimination Tricks यूज हुई है। तो देखो बेसिक नॉलेज से कितने सारे क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, ये चीज़ देखना, राइट। उसके बाद यहाँ पे भी देखो, ये वाला क्वेश्चन भी देखो बेसिक नॉलेज का ही था, इसमें कोई ट्रिक नहीं थी, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखो दोस्त, यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था कि कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट्स यूजुअली गलत होते हैं। अब यहाँ पे पूछा गया है डिमांड पुल इन्फ्लेशन के बारे में, मतलब एक ऐसा इन्फ्लेशन जो डिमांड के वजह से आए। अब यार एक चीज़ बताओ, थोड़े से कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट्स यहाँ पे देखना। राइजिंग इंटरेस्ट रेट, हमें पता है इंटरेस्ट रेट जब भी राइज होते हैं तो इन्फ्लेशन नीचे आता है और इसमें डिमांड भी एक टाइप से नीचे आती है। तो फाइव तो बिल्कुल कॉन्ट्रडिक्ट कर रहा है, तो यहाँ पे फाइव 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 गलत हुआ और इसका आंसर वन टू फोर आ गया था, राइट। तो चलिए अब हम आगे चलते हैं नेक्स्ट पेज पे।
राइट। यहाँ पे 13, और देखो कितना ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, वीडियो बहुत जल्दी खत्म हो जाएगी, टेंशन मत लो, ठीक है। यहाँ पे जो फर्स्ट था ना, ये जर्नल स्टेटमेंट था, तो ये सही होगा, ठीक है। यहाँ पे पेरेंट बॉडी के बारे में दिया गया है, तो यहाँ पे ये गलत होगा। तो देखिए 1 एंड 2 आपका आंसर सीधा सीधा हो रहा था यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे देखो सेम चीज़, यहाँ पे इंटरनेशनल बाय इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, मतलब किसी पेरेंट बॉडी का नाम दिया गया है, तो ये गलत था, तो इसका आंसर 1 3 था, सिंपल, राइट। उसके बाद 15 question, I am just, uh, sorry, इसको थोड़ा मैं हटाऊं, राइट। तो चलिए यहाँ पे अब हम देखते हैं फिफ्टींथ क्वेश्चन को। तो यहाँ पे 15 क्वेश्चन में देखिए इसमें कुछ, अ, ट्रिक नहीं थी, इसमें सीधा सीधा आंसर था, तो इसको हम छोड़ सकते हैं, राइट। उसके बाद यहाँ पे भी कोई ट्रिक नहीं थी, यहाँ पे सीधा सीधा इसका आंसर ये था, ये करंट अफेयर्स में था बेसिकली। तो अब मैं यार आपको logic बताऊँ इस क्वेश्चन में ना, सही बात बताऊँ, बहुत से लोग logic बताते हैं कि R two code of practice थी, तो आर से आर, आर से यहाँ पे रिसाइकेबल, रिसाइकलेबल, तो ये आर से आर करना था। यार ऐसा नहीं होता, ऐसे तो आर से यहाँ पे रामसर साइट भी आ रही है, बहुत सारी चीज़ें। तो देखो मैं आपको वही ट्रिक बताऊंगा जो एक्चुअली में आप एग्जाम में यूज़ कर सकते हो, राइट। चलो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। यहाँ पे देखो दोस्त, यहाँ पे ये वाला स्टेटमेंट देखो, लीथल, बहुत ज़्यादा एक एक्सट्रीम स्टेटमेंट था कि इट में देखो मे कहीं ना कहीं एक जर्नल भी स्टेटमेंट है, पर आगे देखो it may release lethal quantities of carbon monoxide. यहाँ पे स्मेल्टिंग प्लांट्स की बात करी गई है। यार अगर लीथल क्वांटिटी होता तो ये ऐसे हम इसके बारे में इतना वो कर रहे होते क्या? तो ये एक्सट्रीम स्टेटमेंट थे, तो ये गलत था, और बाकी तो स्टेटमेंट जो थे वो जर्नल थे, तो इसका आंसर 2 3 था, सिंपल। यहाँ भी ये ट्रिक काम आई। अब देखो यहाँ पे तीनों ही स्टेटमेंट जर्नल थे, तो तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही थे, तो इसमें कुछ डिस्कस करने लायक नहीं, राइट। उसके बाद ये वाला ना थोड़ा लॉजिकल था, क्यों बोल रहा हूं मैं, देखो ब्लू जहां भी आता है हमें पता रहता है it is related to water, right. तो यहाँ पे, यहाँ पे कोस्टल इकोसिस्टम्स और ओशंस की बात करी गई थी, इसलिए सही था। देखो यहाँ पे logic लग रहा है दोस्त, क्योंकि देखो सॉइल्स ब्लू हम क्यों कहेंगे इस चीज़ को, नेचुरल गैस हम ब्लू क्यों कहेंगे, क्योंकि पेट्रोलियम और ये यूजुअली इनको ब्लैक गोल्ड कहा जाता है, राइट। तो ये चीज़ें नहीं हो रही थी, तो ये यहाँ पे थोड़ा बहुत logic लग रहा था, ठीक है। यहाँ पे इसको छोड़ दो, बेसिक नॉलेज का क्वेश्चन था ये, इसका आंसर 2 3 था। जिसको पता होता कि मॉस रह लेता है सर्वाइव विदाउट सॉइल, तो उसके पास दो आंसर यहाँ पे आ जाते हैं और वो कर सकता था इसको, पर ठीक है ये बेसिक नॉलेज का था, हमारे लिए नहीं था जो हम एलिमिनेशन देख रहे हैं। इसका आंसर सी था, जिसको पता होता पता होता, जिसको नहीं पता होता नहीं पता होता। यहाँ पे ये भी बेसिक नॉलेज का था, छोड़ दो इसको, यहाँ पे हम देखेंगे, राइट। यहाँ पे थोड़ा बहुत आप एक logic लगा सकते थे कि कौन सा ऑर्गेनिज्म रोल अप कर रहता है टू प्रोटेक्ट हिमसेल्फ और हरसेल्फ। तो यहाँ पे पेंगोलिन तो आपको पता होता ऑब्वियसली, इतना उस टाइम न्यूज़ में था, तो इन दोनों में से कोई था और इसका answer by the way 1 3 ही था। तो चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखो दोस्त, यहाँ पे बात करी गई है न्यूयॉर्क डिक्लेरेशन की यहाँ पे, और ये देखो एक्सट्रीम स्टेटमेंट क्यों होता है कि इट इज़ लीगली बाइंडिंग। देखो बहुत कम ऐसे, अ, ऐसी ट्रीटीज हैं जो कि लीगली बाइंडिंग है, राइट। और अगर ये लीगली बाइंडिंग होती तो यूजुअली पता होता है लोगों को। तो यहाँ पे दो स्टेटमेंट एलिमिनेट थे और इसका आंसर ये था, ठीक है।
यहाँ पे भी सेम चीज़, यहाँ पे इतना कुछ लॉजिकल नहीं था और ऐसा elimination tricks नहीं थी, तो इसका आंसर वन टू फोर था, ये डिस्कस करने लायक नहीं है, राइट। नेक्स्ट चलते हैं, कहीं हमारी एलिमिनेशन ट्रिक लग रही है क्या देखें, यहाँ पे तो नहीं लग रही है, जिसको पता था पता था। अब यहाँ पे बेसिक नॉलेज, यहाँ पे देखो ये सीधा सीधा आपके एनसीईआरटी में मेंशन्ड है, तो इसको मैं डिस्कस नहीं करूँगा, इसका आंसर फॉस्फोरस साइकिल था। यहाँ पे एक लॉजिक लग रहा है, देखो यहाँ पूछा क्या क्या है कि which of the following is a detritivore. Detritivore जिसको पता होगा पता होगा, पर लॉजिक ये लग रहा है कि यार नाम से ही पता चल रहा है कि सी हॉर्स तो नहीं होगा, हॉर्स किसको कहते हैं, राइट, तो सी हॉर्स तो नहीं होगा। तो यहाँ पे अगर मैं फोर भी एलिमिनेट कर देता तो मेरा आंसर आ रहा था कहीं ना कहीं, क्योंकि वुड लाइस हमें पता है कि डेट्रीवोर हो सकता है, अर्थवॉर्म्स हमें पता है कि डेट्रीवोर हो सकता है, थ्री का जिसको नहीं भी पता होता वो लॉजिक से तो इसको सॉल्व कर सकता था, राइट। उसके बाद इधर भी कुछ नहीं था, सीधा आंसर ए था, कुछ ऐसा elimination tricks नहीं थी। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे इसलिए मैं कहता हूं कि हार्ड टू प्रूफ। अब समझो पूछा गया है कि which of the following can establish a symbiotic relationship. अब एक बात बताओ कि यहाँ मैं बोल सकता हूँ क्या कि फंजाई, चलो फंजाई का तो हमें पता है कि बहुत सारे के साथ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, प्रोटोजोआ का भी पता है, अब इसका तो हमने बहुत से लोगों ने माइट भी नाम नहीं सुना हो, तो क्या मैं प्रूफ कर सकता हूँ कि ये किसी के साथ भी दुनिया में किसी के साथ भी सिम्बायोटिक रिलेशनशिप नहीं बना सकता? मैं प्रूफ नहीं कर सकता ना। तो जहाँ पे हार्ड टू प्रूफ नहीं हो ना उसको सही मान लो सीधा, यही होता है हमारा हार्ड टू प्रूफ वाली टेक्निक, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, थर्टी वन पे हम पहुंच गए। यहाँ पे देखो कि it is the only circular temple built in India. आपने जैसे गोल्ड टेम्पल और कहीं देखे ही नहीं हो पूरे इंडिया में, और हो नहीं सकते क्या, हार्ड टू प्रूफ भी था, एक्सट्रीम स्टेटमेंट भी था, गलत, और इससे सीधा आंसर आ रहा था, देखिए टू गलत टू गलत टू गलत वन फोर, यहाँ पे सीधा आपका आंसर आ रहा था, राइट। उसके बाद ये वाला तो बेसिक नॉलेज का था यार, इंडस वैली सिविलाइजेशन का, तो ये चीज़ तो हम छोड़ ही देते हैं। अब यहाँ पे history, by the way history के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं, तो यहाँ पे इतनी ट्रिक्स नहीं लगती, ये वाले में यहाँ भी ट्रिक नहीं लगेंगी, ये गुप-, जो गुप्ता वाला था इधर भी हमारी इतनी ट्रिक्स नहीं लगेंगी, राइट। तो चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। यहाँ पे देखो यार, अब यहाँ पे ब-, बोला गया है कि जो एक ट्रैवलर था, पोर्चुगीज ट्रैवलर, उसने विमेन के बारे में लिखा था इन विजयनगर एम्पायर, उसने क्या लिखा होगा। अब यार एक चीज़ बताओ कि यहाँ पे बोला गया कि विमेन रेसलिंग कर सकती थी, एस्ट्रोलॉजी, अकाउंटिंग, सूथ सेइंग। अब यहाँ पे हार्ड टू प्रूफ नहीं है क्या? क्योंकि मैं बोलूँ, क्योंकि देखो यहाँ पे नन ऑफ दीज का तो ऑप्शन ही नहीं है, और जिनने बेसिक एनसीईआरटी पता होती उनको, उनको पता होता कि विजयनगर एम्पायर में विमेन की कंडीशन अच्छी थी, तो मैं कैसे बोल सकता हूँ कि उनकी विमेन को क्या नहीं आता था? आता होगा ना चीज़ें, कोई ना कोई तो रेसलिंग करती होंगी, कोई ना कोई तो एस्ट्रोलॉजी करती होंगी, कोई ना कोई तो अकाउंटिंग करती होंगी, राइट। तो इधर हार्ड टू प्रूफ था तो सारे सही थे, राइट। उसके बाद यहाँ पे भी कुछ ऐसा नहीं था, जिसको पता था पता था, हिस्ट्री के क्वेश्चंस हैं तो ये तो वैसे ही एक सबको हॉन्ट करते हैं। यहाँ पे भी बेसिक कुछ ऐसा elimination tricks नहीं थी, यहाँ पे भी कुछ ऐसा elimination tricks यहाँ पे इतनी नहीं थी, राइट। चलो आगे देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे देखो यार, ये जेवियर, सेंट जेवियर के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था, इसमें ऐसा कुछ नहीं था, बट हाँ एक चीज़ थी कि ये ना एक जनरल स्टेटमेंट था कि वन, अब देखो यहाँ पे लिखा होता कि वॉज द फाउंडर, कि किसी जूइस्ट ऑर्डर का वॉज द फाउंडर, तो हम एक टाइप से सस्पिशियस होते हैं, पर यहाँ पे लिखा है was one of the founder, तो एक जनरल स्टेटमेंट था, तो वन तो सही था, टू थ्री में इन लोगों ने खेला, वैसे इसका आंसर वन थ्री था, पर this was a tough question, right. अब यहाँ पे देखो यार, इधर इनने क्या करा है कि जो मैंने आपको बताया था ना, ये डेफिनेशन फ्लिप कर देते हैं, इनने यहाँ पे वही करा, इनने यहाँ पे उल्टा उल्टा लिख दिया और यहाँ पे डेफिनेशन फ्लिप कर दी। करी इन लोगों ने तीनों में थी, पर यहाँ पे इन दो स्टेटमेंट्स में गलत था और इसका आंसर टू था। तो यहाँ पे इनने डेफिनेशन तो फ्लिप करी थी, कहीं ना कहीं हमारा रूल यूज हो रहा है, पर हाँ this was a tough question, इसके लिए मैं कोई डिनाई नहीं कर रहा हूँ, राइट। यहाँ पे इसका आंसर ये था। अब देखो, अब समझो यहाँ पे हिस्ट्री में, वैसे तो हिस्ट्री देखो, हिस्ट्री और पॉलिटी यहाँ पे यूजुअली ये ट्रिक्स ज़्यादा काम नहीं आती हैं, पर कहीं कहीं आती है। जैसे देखो nineteen ninety nine, nineteen nineteen के एक्ट में बोला गया है कि voting rights to all women दे दिया। यार वोटिंग राइट्स सबको बहुत बाद में मिला था, तो सारे विमेन को तो यहाँ पे नहीं मिला था, एक एक्सट्रीम स्टेटमेंट था, तो वन तो गलत था। दूसरा बाय the way सही था, ये आपके बेसिक नॉलेज से आपको पता चलता, ठीक है। यहाँ पे ये भी बेसिक नॉलेज का था यार, बहुत ईजी क्वेश्चन था नाइनटीन फोर्टी टू का, तो जिनने पढ़ी होती बेसिक मॉडर्न हिस्ट्री उनको ये बन जाता, राइट। नेक्स्ट हम चलते हैं पेज नंबर जो भी आ रहा है, हाँ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसका भी मैं कुछ नहीं कह सकता यार, songs from the prison, but ठीक है। अब यहाँ पे देखो बेसिक नॉलेज कैसे एक काम आ रही थी, इसमें ना थोड़ा सा आपका logic भी काम आ रहा था। आपने एडमिनिस्ट्रेशन में ये तो सुना होगा सूबेदार, सूबेदार एक बहुत बड़ी पोस्ट होती थी, मतलब काइंड ऑफ मैं कह सकता हूँ in the post of a governor, एक बहुत बड़ा प्रोविंस सूबेदार जो होते थे वो एक टाइप से संभालते थे। तो यार सूबेदार तो सबसे ज़्यादा बड़ा ही आएगा ना, तो या तो ये या तो ये, इन दोनों में से कोई एक ही सही था। और परगना, जिनने बेसिक भी हिस्ट्री पढ़ी होती है उनको पता होता बहुत स्मॉलर यूनिट होती, तो इसका आंसर ये था, logic से ये सॉल्व हो रहा था, राइट। उसके बाद यहाँ पे भी ये बेसिक नॉलेज का था, बहुत इजी क्वेश्चन था, जिनने पढ़े होंगे ये सब चीज़ें, तो इसको छोड़ दो। यहाँ पे इसका आंसर ये था, कोई logic नहीं लगा यहाँ पे। अब धीरे धीरे हम जब हिस्ट्री से बाहर निकलेंगे तो ये logic लगने थोड़े बहुत स्टार्ट होंगे, राइट। जैसे यहाँ पे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे फिफ्टियथ क्वेश्चन में यहाँ पे logic लग रहा है कि बॉडी एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करी गई है, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो रहा था, ठीक है। यहाँ पे हमारा एक logic लगा और इसका आंसर ये था, क्योंकि ये वाला देखो ये एक जनरल स्टेटमेंट था। जनरल स्टेटमेंट कैसे था कि the demand that Bangla has to be one of the national languages was raised in the constituent assembly of Pakistan. यार बांग्ला वैसे भी हमें पता है ईस्ट बांग्लादेश पहले पाकिस्तान का हिस्सा था, तो यार किसी ना किसी ने हो सकता है उठाई हो, इसको हम डिस्प्रूव कैसे कर सकते हैं कि नहीं उठाई होगी, किसी एक इंसान ने तो माइट भी उठाई होगी, तो हमने यहाँ पे इसको सही मान लिया, राइट। हम फिफ्टियथ क्वेश्चन में आ गए हैं, बहुत जल्दी ये डिस्कशन आपकी खत्म हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा कंसेप्चुअल क्वेश्चन था, पर यहाँ पे इन लोगों ने क्या करा ना, ये देखो थर्ड, ये जो मैं बोल रहा था दिस बट नॉट दिस, यहाँ पे ये यूज करा है, तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट गलत था, तो थ्री और थ्री एलिमिनेट हो रहे थे, तो इसका आंसर वन टू फोर हो रहा था। जिनने ये, ये दो, ये जो स्टेटमेंट थे ना ये कॉन्सेप्चुअल थे, उसमें आप कुछ नहीं कर सकते।
अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे 52 क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं स्टडी के लिए, क्योंकि देखिए ये जो दो स्टेटमेंट्स थे ये बहुत ही जनरल स्टेटमेंट तो, तो इनको तो मैंने सही मान लिया। अब देखो ये मैं बोलता हूँ स्पेसिफिक, इनको कहते हैं स्पेसिफिक स्टेटमेंट कि the palm oil tree is native to South East Asia. ये बहुत ही स्पेसिफिकली एक एरिया का वो करा जा रहा है, तो यूजुअली ना इसको गलत मानना, वैसे थोड़ा कॉशियस रहने की ज़रूरत है अनटिल एंड अनलेस आपको पता ना हो। तो 2 3 इसका आंसर था, ठीक है। अब यहाँ पे देखो दोस्त, यहाँ पे बेसिक नॉलेज थी इसकी, तो यहाँ पे सतलज इसका आंसर था। यहाँ पे ये सब भी बेसिक नॉलेज के थे तो इनको छोड़ दो, ये भी बेसिक नॉलेज के हैं, इनको छोड़ दो, राइट। अब यहाँ पे नेक्स्ट चलते हैं, तो यहाँ पे देखो वापस से इंटरनेशनल बॉडी है तो ये गलत मान लिया मैंने, यहाँ पे जनरल स्टेटमेंट है तो उसको सही मान लिया, तो यहाँ पे 2 3 इसका आंसर था, ठीक है। यहाँ पे बेसिक नॉलेज लग रही थी, पर हाँ यहाँ पे लॉजिक भी लग रहा था यार। लॉजिक कैसे लग रहा था, least water efficient crop sugar cane, इतना तो पता होगा कि शुगर बहुत ज़्यादा पानी लेता है, तो यहाँ पे बाकियों के कंपैरिजन में तो यही लग रहा था, ठीक है ना। यहाँ पे ये भी एक बेसिक नॉलेज का क्वेश्चन था, इसको छोड़ो। टेम्परेट जोन, ट्रॉपिकल जोन के बारे में बात करी गई है, पर हाँ इसमें भी लॉजिक लग रहा था। ट्रॉपिकल जोन को जैसे आप कंपेयर करते हैं कि हमारे वहाँ भी वेस्ट साइड में ही डेजर्ट है, तो ये सही होता, तो ये आप लॉजिक लगा सकते थे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो यहाँ पे वापस से इंटरनेशनल बॉडी, अब देखो ये ना ये एक्सेप्शन है, ये एक्सेप्शन है, क्योंकि देखो यहाँ पे इंटरनेशनल बॉडी अभी तक कम से कम हम 4-5 क्वेश्चन गलत कर चुके हैं इंटरनेशनल बॉडी से, मतलब उस स्टेटमेंट को एलिमिनेट करके हम सही आंसर तक पहुंचे, पर यहाँ पे इंटरनेशनल बॉडी था पर ये स्टेटमेंट सही था, तो ये एक एक्सेप्शन था ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। हर जगह ये काम नहीं आते जैसा कि मैंने आपको बताया। Again this was a basic question, ये बेसिक नॉलेज से आपके सॉल्व हो रहा था, राइट। वापस से देखते हैं यार, यहाँ पे हो रहा है लॉजिक। यहाँ पे पूछा गया था लॉजिक कि सवाना में क्यों इतने बड़े-बड़े प्लांट्स क्यों नहीं लगते, तो वन वाला तो बहुत ही लॉजिकल था कि जानवरों के गड्ढे खोदने से नहीं लगते, यार ऐसा नहीं होता, <laughs> तो वन वाला गलत था, तो ये ना एलिमिनेट हो रहे थे one and A and D, और इसका आंसर सी था, राइट। फिफ्थ भी एलिमिनेट हो रहा था क्योंकि सॉइल प्रॉपर्टीज़ इतना ज़्यादा रीज़न नहीं है, क्योंकि बहुत से बार तो यार डेजर्ट में भी अगर पानी मिल जाए ना बहुत सारा तो आप वहाँ भी उगा सकते हो, तो इतना मैटर नहीं करता, पर हाँ ये फर्स्ट वाला तो आप ईजिली एलिमिनेट कर पा रहे थे, राइट। उसके बाद ये वाला भी बेसिक नॉलेज से था, सीधा एनसीईआरटी से पूछा था, तो इसको छोड़ दो। यहाँ पे हमारा एलिमिनेशन काम आ रहा है, ये बहुत ही जनरल स्टेटमेंट था, ये सही था, ये बहुत ही जनरल स्टेटमेंट था, सही था। अब देखो वापस से termite tree, termi sorry tamarind tree is endemic to South South Asia, वापस से स्पेसिफिक स्टेटमेंट नहीं है जो अभी हमने डिस्कस करा, तो थर्ड वाला मैंने माना गलत, तो अगर मैंने थर्ड वाला गलत माना तो मेरे दो स्टेटमेंट्स तो एलिमिनेट हो गए थे और मैंने इसको सही मान लिया, राइट। तो चलो नेक्स्ट चलते हैं, ये वाला बेसिक नॉलेज का था तो इसको छोड़ दो, चलो आगे देखते हैं।
आगे यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक चीज़ देखो कि यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो हार्ड टू प्रूव है, जैसे genetic engineering is applied in the development of this vaccine, recombinant vector vaccine के बारे में बात करी गई है, तो मैं कैसे बोल दूं कि ये यूज़ नहीं होती। और देखो bacteria and virus are used as vector, मुझे क्या पता यार, किसी को भी यूज़ कर सकते हैं ना, तो यहाँ पे इसको मैं सही मान सकता हूँ क्योंकि ये हार्ड टू प्रूव था कि ये नहीं यूज़ होता, राइट। उसके बाद चलो यहाँ पे देखो, अब ये देखो वापस से एक एक्सेप्शन है क्योंकि ये बेसिक नॉलेज का था, ये एक एक्सट्रीम स्टेटमेंट है कि mitochondrial disease entirely from mother से ही आती है, तो ये सही था क्योंकि यार जब भी तो माइटोकॉन्ड्रियल, देखिए यहाँ पे बोला भी गया माइटोकॉन्ड्रियल रिप्लेसमेंट थेरेपी जब भी तो होती है, जब भी तो थ्री पेरेंट बेबी, जिससे UPSC लगभग हर बार क्वेश्चन पूछ रही है, ये चीज़ें होती हैं, राइट। तो सी इसका आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं 67 में, यहाँ पे भी बेसिक नॉलेज थी, छोड़ दो इसको, पर हाँ इसमें एक बहुत अच्छा लॉजिक लग रहा था। लॉजिक क्यों लग रहा था, अगर आपके ऑप्शन में जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स का नाम आया, मतलब जीएम क्रॉप्स का आया, तो जीएम क्रॉप्स से सबसे पहले हमें याद आता है कॉटन, कॉटन से सबसे ज़्यादा हमें याद आता है बॉल वॉर्म, बॉल वॉर्म और बॉल गार्ड। देखिए यहाँ पे नेम प्ले हो रहा था, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं लॉजिक से ये क्वेश्चन सही सॉल्व हो रहा था, राइट। ये वाला भी लॉजिकल था बहुत ज़्यादा क्योंकि टेम्परेचर पूछा है और टेम्परेचर यहाँ भी था, तो ये एलिमिनेट हो रहा था, तो वन एंड थ्री इसका आंसर था, राइट। उसके बाद यहाँ पे अब देखो, यहाँ पे सेम चीज़, यहाँ पे बेसिक नॉलेज, अगर यहाँ पे पूछा है कि which of the above can be culture in an artificial synthetic medium, अब साइंस एंड टेक तो लोग क्या बोलेंगे कि अरे डी होगा सब सही कर दो, नहीं यार वायरस नहीं होता। अगर वायरस आर्टिफिशियली सिंथेसाइज हो जाता तो क्या बात थी, फिर तो पूरे नेचर में वायरस हो जाता। वायरस को लिविंग बॉडी चाहिए रहती है, आर्टिफिशियली नहीं हो सकता वो। ये मत सोचना कि लैब में फिर कैसे बन जाते वायरस, यार उनको भी ना एक लिविंग उसमें बनाते हैं, या तो किसी एनिमल में टेस्ट करते हैं या किसी टिश्यू में टेस्ट करते हैं। तो ये चीज़ वन and two basic knowledge plus logic की थी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो दोस्त, दिस बट नॉट दिस, ये मैं बता रहा था। Adenovirus have a single standard genome whereas whereas retrovirus has a single double sorry double standard DNA genome. एक तो ये this but not this plus यहाँ पे डेफिनेशन भी फ्लिप कर दी है, तो ये गलत था और ये वाला सही था, इसका आंसर बी था, राइट। उसके बाद चलो नेक्स्ट चलते हैं, देखते हैं। तो यहाँ पे कुछ नहीं था ऐसा डिस्कस करने लायक। यहाँ पे ये थोड़ा कॉन्ट्रडिक्टरी हो रहा था। यहाँ पे बोला गया था कि जो सोडियम लैंप्स होते हैं, मतलब लालटेन, जैसे ये मैंने एक लालटेन बना दी, ठीक है, और ये एक एलईडी लैंप हो गया। इसका क्या है, देखो ये तो लॉजिकल था कि जो हमारे सोडियम लैंप्स है वो 360 डिग्री पूरा ऐसे लाइट देंगे, वेयर एज तो ये तो लॉजिकल था, तो ये सही हो गया था, राइट। उसके बाद एक चीज़ देखो कि स्ट्रीट लाइट्स जो हैं, जो सोडियम लैंप हैं, उनकी लॉन्गर लाइफ। एक चीज़ बताओ यार, लालटेन की लॉन्गर लाइफ होगी कि आपकी एलईडी लैंप की लॉन्गर लाइफ होगी? इसी की होगी। तो ये स्टेटमेंट गलत था, कॉन्ट्रडिक्टरी हो रहा है एक टाइप से, नई टेक्नोलॉजी को आप पीछे दिखा रहे हो पुरानी टेक्नोलॉजी के, तो टू गलत हो गया था, इसका आंसर वन थ्री था, ये लॉजिकल था बहुत ज़्यादा, ठीक है।
चलो नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं था, बेसिक नॉलेज का क्वेश्चन था ये भी। उसके बाद ये वाला भी बेसिक नॉलेज था, इसको छोड़ दो। ये वाले में बहुत लोग logic लगाते हैं टी से, हाँ टी से टॉयलेटरीज, पर मैं वो logic आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि ऐसे एग्जाम में इतने काम नहीं आते। ये वाला भी बेसिक नॉलेज का था, Geography फर्स्ट चैप्टर का स्पीड ऑफ लाइट, ये वाला भी छोड़ दो, राइट। चलो नेक्स्ट देखेंगे, बहुत जल्दी हमारा ये डिस्कशन खत्म हो जाएगी। यहाँ पे ये भी ना, अब देखो पॉलिटी के क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं, बेसिक नॉलेज कुछ डिस्कस करने लायक नहीं है। यहाँ पे ये एक्सट्रीम था सोनली, सोनली, तो ये गलत था और इसका आंसर टू था, ठीक है। उसके बाद ये वाला भी बेसिक नॉलेज का था, कुछ नहीं है, इसको छोड़ दो, सीधा यहाँ पे मैंने वो कर दिया। ये वाला जो क्वेश्चन था ना, ये एलिमिनेट हो गया था, तो इसको डिस्कस करने लायक है नहीं, मतलब UPSC ने इसको हटा दिया था, राइट। वापस से इंटरनेशनल बॉडी के बारे में बात करी गई है, तो वन तो हमारा गलत हो जाएगा, तो टू थ्री इसका वो था। यहाँ पे ये एक्सट्रीम स्टेटमेंट था, पर क्या करें, सही था, पर ये वाला तो हमारी ट्रिक लगी थी, तो टू थ्री इसका आंसर सही हो रहा था, राइट। यहाँ पे कॉन्ट्रडिक्टरी हो रहा था, कॉन्ट्रडिक्टरी इसलिए हो रहा था कि जुडिशियल कस्टडी की बात करी गई है और बोला है कि पुलिस स्टेशन में रखेंगे नॉट जेल, तो कॉन्ट्रडिक्ट हो रहा था, गलत था, और दूसरा वाला जनरल था, तो ये वाला हमारा क्वेश्चन आंसर जो था ये सही हो रहा था। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो रहा था कि कैन नॉट बी डिनाइड, यहाँ पे बहुत एक्सट्रीम जा रहा था, तो ये गलत था और दूसरा वाला यहाँ पे ये सही था, राइट। उसके बाद यहाँ पे logic लग रहा था क्योंकि स्केड्यूल्ड ट्राइब्स की बात करी गई है, तो जहाँ ट्राइब्स की बात हो तो ट्राइबल अफेयर्स इसका आंसर आ रहा था, राइट। ये वाला भी बेसिक नॉलेज का था, नथिंग टू डिस्कस, क्योंकि अब पॉलिटी पे हम पहुंच गए हैं तो यहाँ पे इतना डिस्कशन हमारे अलाव होंगे नहीं, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं जल्दी से, बस खत्म होने वाली है। तो ये बेसिक नॉलेज से था, इसमें भी कुछ डिस्कस करने वाला। ये वाला तो थोड़ा टफ था, ये जो पी एस आई आर ऑप्शनल वाले होंगे, मुझे ये बन गया था, पर जो P S I R, P S I R optional वाले नहीं होंगे उनको शायद नहीं बना होगा ये, तो इसको छोड़ दो, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं 88 पे। तो यहाँ पे देखो ये वाला तो यार जनरल स्टेटमेंट था, तो मैंने इसको सही माना, और ये बेसिक नॉलेज से सॉल्व हो रहा था, तो इतना कुछ इसका नहीं था, इसका आंसर बाय द वे ए था, राइट। उसके बाद एटी नाइन्थ क्वेश्चन में अगर मैं आऊँ तो ये देखो ये एक्सट्रीम स्टेटमेंट था, तो ये कहीं ना कहीं गलत थे, ये दोनों ही एक्सट्रीम स्टेटमेंट गलत थे और ए सही था, क्योंकि यहाँ पे बोला है ओनली, यहाँ पे बोला है वंस ग्रांटेड। देखो एक फॉरेनर को हमने सिटीजनशिप दे दी तो उसको हम डिप्राइव ही नहीं कर सकते, ऐसा थोड़ी होता है भाई, ऐसे तो हर कोई बैठ जाएगा यहाँ पे, तो इसको हम गलत मानेंगे, तो इसका आंसर वन सही था, राइट। इसके बाद यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्ट, देखो इसमें सारे स्टेटमेंट एलिमिनेट नहीं हो रहे, पर देखो यहाँ पे लिबर्टी की बात कर रहे हैं और फिर बोल रहे हैं सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर, कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, तो बी तो गलत था पर इसका आंसर डी था, राइट। चलो बस खत्म होने वाले हैं, ten more questions to go, then we will conclude the video. ये वाला भी भाई जनरल, एक टाइप से बेसिक नॉलेज छोड़ दो, ये वाला भी बेसिक नॉलेज था, ये वाला भी बेसिक, मैंने क्या बताया देखो पॉलिटी और इससे कितने क्वेश्चन बेसिक नॉलेज से सॉल्व हो रहे हैं। ये वाला भी बेसिक नॉलेज था, छोड़ दो, ये वाला भी बेसिक नॉलेज था यार, ये वाला थोड़ा एक्सट्रीम था क्योंकि देखो यहाँ पे बोला है कि वेयर सस्पेंडेड ओनली वंस। अब देखो यार 1954 से आपको लगता है आज तक सिर्फ एक बार ही सस्पेंड हुआ होगा? इमरजेंसीज लगी थी कितने बार, तीन बार इमरजेंसीज लग चुकी है इंडिया में, तो क्या उस टाइम सस्पेंड नहीं होगा? मतलब जनरल एक बेसिक वाला मैं बता रहा हूँ, तो ये भी गलत था और तीनों ही गलत थे, तो इसका आंसर नॉन करेक्ट पूछा था तो वन टू थ्री था। अब लास्ट क्वेश्चन बचे हैं कुछ, जल्दी से देख लेते हैं फिर छुट्टी। तो यहाँ पे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन गलत, बाकी दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे सही था, राइट। एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स आ रहे थे कि the award was receive mostly by Formula One. अब यार तुम वर्ल्ड स्पोर्ट्स की बात कर रहे हो और सिर्फ फार्मूला वन रेसर, रेसर को ही ज़्यादातर अवार्ड्स मिले होंगे, ऐसा थोड़ी होता भाई, ना इंसाफी। वन एंड थ्री इसका आंसर था। दो और क्वेश्चन बचे हैं बस। ये वाला जनरल स्टेटमेंट था, ये वाला देखो स्पेसिफिक था कि इसका ये मोटो है, तो स्पेसिफिक मैंने आपको बताया यूजुअली गलत होते हैं, पर जनरल स्टेटमेंट यहाँ पे सही होते हैं, तो इसका आंसर बी था। ये वाला लॉजिक से सॉल्व हो रहा था, पर जिनको क्रिकेट की नॉलेज नहीं होगी वो ये नहीं कर पाते, तो छोड़ दो। अब देखो एक चीज़ मैं आपको बोलूँगा, this was the end of our discussion. आपने ये चीज़ देखी होगी कि बेसिक नॉलेज से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस होते हैं। दूसरी चीज़ आपने देखी होंगी कि Elimination Tricks ज़्यादातर काम आती हैं पर कुछ जगह काम नहीं भी आती है। और तीसरी और आखिरी चीज़ जो मैं आपको बोलना चाहूँगा, प्लीज़ याद रखना कि पॉलिटी, मॉडर्न हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स के बेसिक्स, यहाँ पे ट्रिक्स ज़्यादातर नहीं लगेंगी क्योंकि यही ये एरियाज होते हैं जहाँ UPSC आपकी नॉलेज को टेस्ट करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फालतू में ट्रिक्स मत घुसेड़ना क्योंकि जो है वो है, राइट। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you so much for listening it so patiently and I will see you the next time.